Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, कंटिन्यूअसली कमेंट्स आ रहे थे कि, अ, social security के ऊपर भी कुछ करें, ठीक है। तो MCQs करने की कोशिश करते हैं social security के ऊपर, ठीक है। हर वीडियो में कोशिश रहेगी कि आपको 5 MCQs दें। बहुत ज़्यादा लंबे वीडियोस नहीं बनाएंगे, शॉर्ट वीडियोस रखेंगे ताकि आप इजीली क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकें और फटाफट से रिवीजन कर सकें। मेन पर्पस रिवीजन का होगा इन MCQs का। MCQs के साथ साथ आपको डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन तो भी दी जाएगी, पर जैसे ही आपके सामने MCQ आए तो आप उसको 10 सेकंड के लिए पॉज कीजिए वीडियो को, क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर करने की खुद से पहले कोशिश कीजिए, फिर वीडियो को प्ले कीजिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले पहला सवाल, सबसे पहला सवाल बहुत ही फैक्चुअल सवाल है। National commission on self employed women and women in unorganised sector, ये कब फॉर्म किया गया था? सरकार ने कब ऐसा कमीशन बनाया था? National commission on self employed women and women in unorganised sector. Options 89, 91, 2004, 2010। अब ये जो क्वेश्चन है ये हाईली फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसमें किसी भी प्रकार का आप अपने दिमाग का इस्तेमाल नहीं कर सकते। या तो आपने पढ़ा है तो आपको आता है, नहीं पढ़ा है तो नहीं आता है, ठीक है। इसमें कोई भी तुक्केबाजी नहीं चलती है, नेगेटिव मार्किंग करा लोगे अगर नहीं आता, ठीक है। तो अटेम्प्ट भी नहीं करना है, छोड़ देना है ऐसे क्वेश्चंस को। आंसर होगा इसका आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। 1989 में जो है आपका national commission on self employed women and women in unorganised sector जो है वो फॉर्म हुआ था। अब अगर आप पास्ट स्टडीज देखते हो, कमीशन जो भी social security के ऊपर बने या जो भी स्टडीज हुई वो यहाँ पर आपको सारी लिस्ट गिवन है। एक रॉयल कमीशन ऑन लेबर बना था 1931 में, नेशनल कमीशन ऑन लेबर 1969। ये जो आपसे यहाँ सवाल पूछा गया national commission on self employed women and women in unorganised sector ये 1989 में बना। उसके बाद एक national commission on rural labour बना था 91 में। Second national commission on labour बना 2002 में। नेशनल क-, देखो दोनों आपको याद कर होने चाहिए year, national commission on labour कब बना और second national commission on labour कब बना, ठीक है। उसके बाद एक national commission for enterprises in unorganised sector 2008, social protection for a changing India, ये वर्ल्ड बैंक ने रिपोर्ट निकाली थी, स्टडी निकाली थी 2011 में। Social protection floor for India ILO ने स्टडी निकाली थी 2013 में। और social sector reforms in India, ये लास्ट के तीन इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं भी याद करोगे चलेगा, पर जो ये स्टार्टिंग के हैं इसकी क्रोनोलॉजी आपको डेफिनेटली याद होनी चाहिए, फैक्चुअल क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। वीडियो शायद आपको थोड़ा फास्ट लग रहा हो, लेकिन पर्पज यही है, कम से कम टाइम में, अ, चीजें जो है वो खत्म करनी है, ज्यादा टाइम इसके ऊपर नहीं लगाना तो ज्यादा स्लो नहीं चलेंगे।
अगला सवाल है प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना से, ठीक है। ये स्कीम 2019 में आई थी। क्योंकि social security में ये सारी स्कीम्स जो आपकी काफी इंपॉर्टेंट रहेंगी, तो आपने ये सारी स्कीम्स अच्छे से करके जानी है। इस तरह की एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड, वुमेन रिलेटेड जो भी स्कीम्स हैं सारी अच्छे से करके जानी है। तो स्कीम सीधा सीधा सवाल पूछा गया है कि ये जो प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना है ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर के वर्कर्स के लिए स्टार्ट की गई है, ठीक है। तो इसमें कौन से वर्कर्स हैं जो एलिजिबल होंगे? एक कंडीशन तो ये हो गई कि वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर से हैं, ठीक है। दूसरी कंडीशन जो इसमें डाली गई है वो है मंथली सैलरी की। तो मंथली इनकम कितने से कम होनी चाहिए किसी के लिए to be eligible to join this pradhanmantri shram yogi Maandhan Yojana? Option A दस हजार, बी पंद्रह हजार, सी इक्कीस हजार, डी अट्ठाईस हजार। वंस अगेन फैक्चुअल क्वेश्चन है, स्कीम के बारे में पढ़ा है, स्कीम को रीड किया है तो आंसर कर सकते हो, नहीं तो नहीं कर पाओगे। ओके, दस सेकंड के लिए वीडियो पॉज करना है और आपने फिर से प्ले करना है। ऑलराइट, चलिए तो आंसर यहाँ पर होगा आपका option B fifteen thousand, fifteen thousand. तो जिसकी मंथली इनकम जो है वो फिफ्टीन थाउजेंड से कम है, सैलरी पंद्रह हजार से कम है, सिर्फ वही इसको ज्वाइन कर सकता है। अगर किसी की सैलरी सोलह हजार या सत्रह हजार भी है तो वो प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना को ज्वाइन नहीं कर सकता, ठीक है। तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर वर्कर्स, चाहे वो होम बेस्ड वर्कर्स हो, स्ट्रीट वेंडर्स हो, मिड डे मील वर्कर्स हो, हेड लोडर्स हो, ब्रिक क्लीन वर्कर्स हो, ठीक है, जो भी अनऑर्गेनाइज सेक्टर में वर्कर्स हैं, ये सारी लिस्ट यहाँ पर गिवन है। और जिनकी मंथली इनकम पंद्रह हजार रुपए या उससे कम है वो एलिजिबल है to enrol into the Pradhan Mantri S Y M. Okay, चलिए अगला सवाल again P M S Y M से रिलेटेड, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना से रिलेटेड ही सवाल है। तो सवाल आपसे पूछा गया है कि इनमें से कौन सा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के लिए। एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हम अभी ऑलरेडी देख चुके हैं कि जो मंथली सैलरी या मंथली वेज जो होगा वो किससे कम होना चाहिए, पंद्रह हजार से, इक्वल टू और लेस देन फिफ्टीन थाउजेंड होना चाहिए। उसके अलावा और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है? ऑप्शन ए कहता है कि भाई सिर्फ अट्ठारह से चालीस साल की उम्र में इसका, जो एज ग्रुप के लोग हैं वो इस स्कीम को ज्वाइन कर सकते हैं। बी कहता है कि जो पर्सन इसको ज्वाइन करेगा he should not be covered by NPS. Third कहता है कि he should not be a income tax payee. Option D कहता है ऑल ऑफ द अबव. ठीक है, देखो अब ये क्वेश्चन आसान सा है। अब क्योंकि इसमें ऑप्शन सी तो होगा ही होगा, ऑप्शन सी तो होगा ही होगा, क्योंकि अभी हमने पीछे देखा कि पंद्रह हजार से कम होना चाहिए। तो अगर पंद्रह हजार से कम किसी की मंथली सैलरी है तो जाहिर सी बात है इनकम टैक्स ब्रैकेट आपको पता है कि तीन लाख से ऊपर का है, तो वो इनकम टैक्स तो पे वैसे ही नहीं करेगा, क्योंकि अगर पंद्रह हजार रुपए किसी की सैलरी है तो वो एक लाख अस्सी हजार रुपए साल का कमा रहा है, तो ऑप्शन सी तो होगा ही होगा।
अब कंफ्यूजन ये होगी कि ऑप्शन सी होगा आंसर या ऑल ऑफ द अबव होगा। तो अगर आपको ऊपर के बाकी दो के पता है बारे में तभी आप इसका आंसर कर सकते हो। आंसर इस क्वेश्चन का होगा आपका ऑप्शन डी, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एक बार हम देख लेते हैं। तो एक तो हो गया पंद्रह हजार वाला, दूसरा हो गया कि सिर्फ 18 से 40 साल की उम्र के लोग जो है इस स्कीम को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप 42 साल के हो गए हो, 42 के हो गए हो, तो आप इसको ज्वाइन नहीं कर सकते, ठीक है। जो व्यक्ति इस स्कीम को ज्वाइन करना चाहता है, जो व्यक्ति आपकी, अ, श्रम योगी मानधन योजना को ज्वाइन करना चाहता है, वो ऑलरेडी एनपीएस का मेंबर नहीं होना चाहिए, उसने ईएसआईसी स्कीम को भी ज्वाइन नहीं किया होना चाहिए, EPFO को भी ज्वाइन नहीं किया हुआ होना चाहिए, ठीक है, तभी वो इसको ज्वाइन कर सकता है। अगर उसने एनपीएस या ईएसआईसी या EPFO में से किसी एक स्कीम में अपना एनरोलमेंट कराया हुआ है तो वो इस स्कीम के लिए ज्वाइन करने के लिए एलिजिबल नहीं है, और वो इनकम टैक्स पे भी नहीं होना चाहिए, तो जाहिर सी बात है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, वंस अगेन पीएमएसवाईएम से रिलेटेड। जब तक ये वीडियो खत्म होगा आपका पीएमएसवाईएम पूरे अच्छे से कवर हो चुका होगा, ठीक है। जो भी, अ, क्वेश्चंस आ सकते हैं इससे बाहर नहीं आएगा। पीएमएसवाईएम में जो वीडियो में कवर हो गया इससे बाहर सवाल नहीं आएगा। सवाल पूछा गया है कि जो ये पीएमएसवाईएम है इसमें कंट्रीब्यूशन जो रेशियो रहेगा सेंट्रल गवर्नमेंट का और बेनिफिशियरी का, वो किस रेशियो में रहेगा? 60 ratio 40, 50 ratio 50, 90 ratio 10, none of the above. देखो अब मैं आपको बता देता हूं पीएमएसवाईएम क्या है, एक पेंशन स्कीम है। क्या है? एक पेंशन स्कीम है। तो जो 60 की एज क्रॉस कर जाएंगे उसके बाद जो स्कीम में एनरोल होंगे तो उनको रेगुलर पेंशन मिलेगा। अब पेंशन की स्कीम में कुछ कंट्रीब्यूशन, इस स्कीम में कुछ कंट्रीब्यूशन बेनिफिशियरी करेगा, यानी कि जो एनरोल करा रहा है, जो इंडिविजुअल एनरोल करा रहा है, और कुछ कंट्रीब्यूशन सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी। तो किस रेशियो में कंट्रीब्यूशन होगा, ठीक है। तो आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन बी, 50 रेशियो 50 में दोनों कंट्रीब्यूट करेंगे, individual as well as central government, ठीक है। तो अगर आप देखो, पहली बात पीएमएसवाईएम वॉलेंट्री स्कीम है, जबरदस्ती नहीं है, जिसको ज्वाइन करना है वो ज्वाइन कर सकता है। 50 रेशियो 50 के बेसिस के ऊपर। 50 रेशियो 50 का बेसिस कैसे हो गया? फॉर एग्जाम्पल अगर कोई व्यक्ति हर महीने या, अ, हर साल कुछ वैल्यू कंट्रीब्यूट कर रहा है, फॉर एग्जांपल हर महीने 100 रुपए कंट्रीब्यूट कर रहा है स्कीम को ज्वाइन करने के बाद, तो सेंट्रल गवर्नमेंट भी उस फंड में 100 रुपए जो है कंट्रीब्यूट करेगी। दूसरी बात, इसमें जो कंट्रीब्यूशन रहेगा वो एज स्पेसिफिक रहेगा। एज स्पेसिफिक कैसे? अगर कोई व्यक्ति 25 साल का है और वो इस स्कीम को ज्वाइन कर रहा है तो उसके लिए कंट्रीब्यूशन जो है वो डिफरेंट होगा। और कोई व्यक्ति अगर, अ, फॉर एग्जांपल 38 इयर्स का है और वो 38 इयर्स की एज में इस स्कीम को ज्वाइन कर रहा है तो उसके लिए कंट्रीब्यूशन अमाउंट जो है वो डिफरेंट रखा जाएगा, ठीक है। उसके लिए कंट्रीब्यूशन अमाउंट डिफरेंट रखा जाएगा। ये एक इसका फंडा है जो आपने याद करना है।
चलिए बाकी के फैक्ट्स भी देख लेते हैं इस स्कीम से रिलेटेड। तो और क्या फैक्ट्स हैं? मिनिमम एश्योर्ड पेंशन, तो इस स्कीम में बोला गया है कि जो भी इस स्कीम को लोग ज्वाइन करेंगे उनको minimum pension of 3000 per month मिलेगी ही मिलेगी after the age of 60 years. इसमें कंट्रीब्यूशन जो होगा वो इसी तरह से सेट किया गया है, ठीक है। इसमें कंट्रीब्यूशन की वैल्यू तभी एज स्पेसिफिक रखी गई है, नहीं तो किसी ने अगर 38 इयर्स की एज में ज्वाइन किया तो क्या पता उसका कंट्रीब्यूशन इतना ना बन पाता कि उसको हर महीने 3000 का पेंशन मिल पाए। पर इसीलिए इसको ऐसा रखा गया है ताकि एश्योर्ड पेंशन ऑफ 3000 दिया जा सके। सीधा सीधा सवाल पूछा जा सकता है कि एश्योर्ड पेंशन कितनी होगी, ठीक है। उसके बाद फैमिली पेंशन का भी प्रोविजन है। अगर पेंशन मिलने का जब समय शुरू हो गया, यानी कि जब पर्सन ने 60 इयर्स की अपनी एज जो है क्रॉस कर ली, उसको पेंशन मिल रहा है लेकिन उसकी डेथ हो जाती है, तो उस केस में जो स्पाउस होगा, यानी कि अगर हस्बैंड के केस में वाइफ और वाइफ के केस में हस्बैंड, ठीक है, तो स्पाउस को भी जो है क्या मिलेगा, पेंशन मिलेगा, लेकिन 50% पे। फॉर एग्जांपल अगर 3000 पेंशन मिल रहा था पहले, तो डेथ के बाद वाइफ को 15,000 पेंशन मिलेगा। लेकिन ये जो फैमिली पेंशन का प्रोविजन है ये सिर्फ और सिर्फ स्पाउस के लिए अवेलेबल है। यानी कि अगर for example there is a man, इसकी डेथ हो जाती है एंड अल्टीमेटली वाइफ की भी डेथ हो जाती है, तो ऐसा नहीं है कि इनके बच्चों को पैसा मिलेगा, नहीं, फिर वो स्कीम खत्म हो गई। उसके बाद अगर कोई रेगुलरली कंट्रीब्यूट कर रहा है स्कीम के अंदर लेकिन उसकी डेथ हो जाती है before the age of 60 years, मतलब पेंशन स्टार्ट होने से पहले, तो उनके स्पाउस को, यानी कि हस्बैंड के केस में वाइफ और वाइफ के केस में हस्बैंड, चॉइस दी जाएगी कि क्या आप इस स्कीम को आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं, ठीक है। तो अगर फॉर एग्जांपल एक वाइफ है, उनके हस्बैंड की डेथ हो जाती है, हस्बैंड की डेथ तब होती है जब वो 57 इयर्स के हैं, तो वाइफ को पूछा जाएगा कि आप स्कीम कंटिन्यू करना चाहते हैं, तो अब वाइफ कहती है यस, तो पहले हस्बैंड कंट्रीब्यूशन दे रहे थे, अब वाइफ कंट्रीब्यूट करेगी और 60 के बाद फिर वाइफ को पेंशन मिलनी शुरू हो जाएगी। Alright, okay, auto debit facility है, इसमें अपने आप पैसा डेबिट होगा और सेविंग बैंक अकाउंट या जनधन अकाउंट से रेंज जो है 55 टू 200 पर मंथ होगा। ये डिसाइड डिपेंड करेगा एंट्री एज पर, जैसे कि मैंने आपको बताया हर एज के लोगों के लिए जो मंथली कंट्रीब्यूशन होगा वो डिफर करेगा। ऑलराइट, और 60 की एज से पेंशन मिलनी शुरू हो जाएगी। इंप्लीमेंट कौन कर रहा है? एलआईसी और कॉमन सर्विस सेंटर्स, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, सीधा सीधा सवाल इसमें से आ सकता है। तो ये सारे पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, हर पॉइंट में से एक इंडिविजुअल क्वेश्चन जो है वो आपका फ्रेम हो सकता है। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखेंगे इस वीडियो का। प्रधानमंत्री रोजगार प्रोत्साहन योजना is for the employees earning monthly salary up to. अब तुक्के नहीं लगाने कि भाई जो पहले स्कीम पड़ी है उसमें 15,000 है तो इसमें भी 15,000 होगा, क्योंकि एग्जामिनर जानबूझकर ये ऑप्शन रखेगा, ठीक है। तो इस केस में कौन ज्वाइन कर सकता है प्रधानमंत्री रोजगार प्रोत्साहन योजना को?
तो इसका आंसर भी है आपका ऑप्शन बी ही फिफ्टीन थाउज़ेंड ठीक है तो दोनों स्कीम्स के लिए फिफ्टीन थाउज़ेंड है। प्रधानमंत्री रोज़गार प्रोत्साहन योजना से रिलेटेड भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं फटाफट से। सबसे पहले ये स्कीम 2016-17 में शुरू की गई थी और इसका मेन ऑब्जेक्टिव था एम्प्लॉयमेंट जनरेशन को प्रमोट करना। तो इस स्कीम में क्या कहा गया है कि भाई जो भारत सरकार है, वो employees pension scheme contribution of 8.33 percent देगी, ठीक है for all the new employees तो जो भी इंप्लॉइज EPFO में एनरोल कर रहे हैं तो पहले तीन साल के लिए EPFO में एनरोलमेंट के बाद जो इंप्लॉइज पेंशन स्कीम कंट्रीब्यूशन है, जो 8.33 परसेंट का है, वो भारत सरकार देगी, ठीक है। बेसिकली ये इंसेंटिवाइज करेगा एम्प्लॉयर्स को ताकि वो और ज़्यादा अनएम्प्लॉयड लोगों को नौकरी दें और फॉर्मल उसमें लेकर के आए, फॉर्मल स्ट्रक्चर में, ऑर्गेनाइज स्ट्रक्चर में एम्प्लॉयज़ को लेकर के आए, क्योंकि ईपीएस जो है सरकार पे कर रही है, ठीक है जी। And scheme will be applicable to those who are earning fifteen thousand per month. ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ओके। तो चलिए दोस्तों, पाँच क्वेश्चंस कर लिए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और उनसे रिलेटेड कंसेप्ट भी आई होप आपको समझ आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप पोस्ट कर सकते हैं या फिर आप मेल कर सकते हैं Shikshit at the rate Gmail dot com पर, Shikshit at the rate Gmail dot com, या फिर आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं nine zero four one two four four six eight nine पर। So thank you very much, all the best and bye bye.